दोस्तों, Ghanshyam Das Birla जो भारत के एक जाने माने एवं बहुत बड़े व्यापारी थे, इन्होंने अपने पुत्र बसंत के लिए एक पत्र लिखा, जिस पत्र का शीर्षक था, धन का उपयोग दूसरों की मदद के लिए करो। पत्र इस प्रकार था, प्रिय बसंत, तुम जब बड़े परिपक्व हो जाओगे तब इस पत्र को पढ़ना। मैं इसे अनुभवों से लिख रहा हूँ। मनुष्य के रूप में जन्म लेना दुर्लभ है। तुम्हें बहुत संपत्ति संसाधन मिले हैं, लेकिन अगर उनका उपयोग दूसरों की सेवा में किया जाए तो ही वे सही मायनों में उपयोगी होंगे। अपनी संपदा का उपयोग कभी भी वैभव विलास सस्ते सुखों में मत करना। रावण ने अपनी संपदा का उपयोग अनुचित प्रकार से किया, जबकि राजा जनक ने उसी का उपयोग सेवा कर्म में किया। धन संपदा शाश्वत नहीं होती, इसलिए जब तक वह तुम्हारे पास है उसका इस्तेमाल दूसरों की सहायता के लिए करो। अपने लिए केवल जरूरत जितना ही उपयोग करो और शेष संपत्ति का व्यय दीन दुखियों के कष्टों के निवारण के लिए करो। धन संपदा एक ताकत है, लेकिन हमें इसके नशे में नहीं आना चाहिए, नहीं तो हम दूसरों के साथ अन्याय करने लगेंगे। जो समझाइश मैं तुम्हें दे रहा हूँ इसे अपने बच्चों तक भी पहुँचाना। दोस्तों, Ghanshyam Das Birla ने यह पत्र अपने पुत्र basant kumar birla को लिखा और कहा था कि इसे जब तुम बड़े हो जाओगे, परिपक्व हो जाओगे तब पढ़ना। Ghanshyam Das Birla का जन्म 10 अप्रैल अठारह सौ चौरानवे को हुआ था तथा इनका देहांत 11 जून उन्नीस सौ तिरासी को हुआ। राजस्थान के पिलानी में बिट्स पिलानी के नाम से एक बहुत बड़ा शैक्षणिक संस्थान भी बिरला परिवार की देन है।